नमस्कार डेली डारी न्यूज में आप सभी का स्वागत हैं भारत और स्रीलंका के बीच खेले जा रहे पहले क्रिकेट टेस्ट मैच के दूसरे दिन आज दिन का खेल खत्म होते होते स्रीलंका ने अपने 5 बिकेट गवा दिये दिन का खेल खत्म होते समय स्री लंका 154 अन पे अपने 5 विकेट गवा चुकी है मतलब अपने आधी टीम को वो पवेलियम भेच चुकी है और उसका एक खिलाडी मैदान से बाहर है जो मैदान में उतरेगा ही नहीं जहां इस मैच में भारती गैंदवाजों ने बहतरीन गैंदवाजी की वहीं फिल्डिंग में अभिनम मुकुंद ने एक ऐसा कमाल कर दिया जिससे स्री लंका की टीम बिलकुल पस्त हो गई स्री लंका के बल्ले बाज उपल तरंगा को उन्होंने बहतरीन तरीके से रनाउट किया वहीं उन्होंने एक सांदार कैच भी लपका जिसके बाद स्री लंका पूई तरीके से बस्त हो गई आपको बता दे कि जहां स्रीलंका की तरफ से दो कैच छोड़े गए थे वहीं भारत की तरफ से दो हाफ चांस को फुल चांस बना कर भारत ने ये सावित कर दिया कि वर्ल्ड क्रिकेट में फिल्डिंग की वेस्ट साइड है और खास कर अभी मुकेट ने ये सावित कर दिया वले ही उन्होंने बल्ले से रन ना बनाए हो लेकिन फिल्डिंग में उन्होंने वो काम कर दिया जिससे भारतिये गैंदबाजों का काम और आसान हो गया अब देखना ये होगा कि स्रिलंका के टीम 30 दिन कितने रन और बना पाती है